Hello everyone, very warm welcome to my channel Learning with Komal. तो आज आ गए हैं हम एक नई वीडियो के साथ टैक्स की। तो नया चैप्टर है advance rulings का। आज की वीडियो में advance rulings को बिल्कुल आसान भाषा में समझाऊंगी और आपका you know पूरा कवर कर दूंगी, जो भी इसमें इम्पोर्टेंट टॉपिक है सारा कवर करेंगे आज हम। इससे पहले मैंने नॉन रेजिडेंट्स के टॉपिक्स पर वीडियोस डाली थी, I hope आपने वो वीडियोस वॉच की होंगी, और नहीं की हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक बिना टाइम वेस्ट किए। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सबसे पहले हमें गिवन है advance rulings का इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले बता दूं, नाम से आपको क्या पता चल रहा है, advance ruling का क्या मतलब हो सकता है, एडवांस का क्या मतलब होता है, यानी कि कोई काम करने से पहले कुछ करना एडवांस में, राइट। रूलिंग्स यहाँ पर कहने का मतलब है अथॉरिटी, कि आप अथॉरिटी से परमिशन ले रहे हो, कोई आपको कुछ कंफ्यूजन है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा, कोई फ्यूचर में दिक्कत ना हो, इसीलिए आप अथॉरिटी से पूछ कर कोई काम कर रहे हो एडवांस में, वो advance ruling है। थोड़ा थोड़ा आप इसको इस तरीके से समझ सकते हो। Let's begin the introduction now. तो सबसे पहले गिवन है कि प्रोविजंस जो भी हैं advance ruling के वो आए 1993 में। तो advance ruling का मतलब होता है एक written opinion by an authority, यानी कि ये जो रूलिंग वर्ड है ये अथॉरिटी के लिए यूज़ किया गया है कि ये जो अथॉरिटी है वो एक रिटन में अपना ओपिनियन देगी which relate to tax consequences of a transaction और प्रपोज्ड ट्रांजैक्शन। इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो रिटर्न ओपिनियन है ना, इस रिटर्न ओपिनियन किसके बारे में है, ये रिटर्न ओपिनियन, ये रिटर्न ओपिनियन है टैक्स के बारे में कि कोई ट्रांजैक्शन टैक्स की करनी है और या फिर you know proposed transaction क्यों बोला गया है यहाँ पे कि असेसी जो है ना वो पहले से ही अथॉरिटी से पूछ रहा है कि मैं ये जो ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ इसके बारे में मुझे कुछ कंफ्यूजन है और आप मुझे बताएं कि कैसे करना है, राइट। तो अब ये एक तरीके का क्या है, रिटर्न ओपिनियन है जो अथॉरिटी देती है और ट्रांजैक्शन से रिलेटेड होता है ये। तो hence whenever any tax payer has any confusion, अगर किसी टैक्स पेयर को कभी भी कोई कंफ्यूजन होती है पेमेंट के बारे में या फिर टैक्स की लाइबिलिटी के बारे में, तो वो अथॉरिटी से बात कर सकता है और वो अथॉरिटी से रिटर्न ओपिनियन मांग सकता है कि हाँ भाई मुझे बताओ तो it can be relied upon as it is binding upon the tax payer as well as government, कि ये जो है टैक्स पेयर को गवर्नमेंट के साथ जोड़ देता है, बाइंड कर देता है। कौन? advance ruling, कि भाई जो टैक्स पे कर रहा है और टैक्स लेने वाली अथॉरिटी यानी कि गवर्नमेंट को ये और टैक्स पेयर को क्या कर रहा है, बाइंड कर रहा है। Let's talk about the question and answer. <clears throat> तो यहाँ पे हमें गिवन है क्या आपका एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, हमारा एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि डिस्क्राइब करो प्रोसीजर advance ruling के लिए एज फॉर्मुलेटेड, जो गवर्नमेंट ने फॉर्मुलेट किया है, बनाया है, और किन ऐसी कौन सी सिचुएशंस होती हैं जिसमें एक टैक्स पेयर जो है वो advance ruling की एप्लीकेशन करता है, और ऐसी कौन सी सरकमटेंसेस हैं जिसमें अलाउ नहीं होता, ये भी पढ़ेंगे। उसके बाद एक नॉन रेजिडेंट इंडियन असेसी का क्वेश्चन आया है, साथ में procedure of assessment of income of a non resident, और एक्सप्लेन करना है हमें advance ruling को भी, ये भी हम एक्सप्लेन करेंगे। और हमें गिवन है कि what do you mean by advance ruling, तो इस टाइप के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो कुल मिला के advance ruling के बारे में आपने लिखना है। तो नॉन रेजिडेंट को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और अब हम बात करेंगे advance ruling की। तो advance ruling के बारे में गिवन है कि advance ruling का मतलब है बाइंड करना, बांधना, एक, एक बाइंडिंग डिसीजन, एक बाइंडिंग डिसीजन है जो कि passed by revenue authorities, revenue authorities के द्वारा पास्ड होता है upon the respect of an request of an applicant, कि भाई कोई टैक्स पेयर एप्लीकेशन दे रहा है अथॉरिटी को कि मुझे जो है पेमेंट के रिगार्डिंग, किसी ट्रांजैक्शन के रिगार्डिंग या टैक्स लाइबिलिटी के रिगार्डिंग जो है कन्फ्यूज़न है, कृपया करके मुझे रिटर्न में इसका जो है सॉल्यूशन बताएँ। तो रिवेन्यू अथॉरिटी जो है वो एक डिसीजन देती है एप्लीकेंट की रिक्वेस्ट पर, और regarding the consequences, regarding the consequences and treatment of one and more future actions और एक्शंस। कहने का ये मतलब है कि ये जो रिटर्न ओपिनियन दिया जाता है ये किसके बारे में दिया जाता है कि जो भी फ्यूचर में एक्शन लिया जाएगा। देखो advance ruling एक टैक्स पेयर कब करेगा, एडवांस का क्या मतलब है कि किसी ट्रांजैक्शन को करने से पहले ही तो वो रिटर्न ओपिनियन मांगेगा ना, कि भाई उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो अभी वो सोच रहा है कि मैं एक्शन लेने से पहले ही क्यों ना मैं अथॉरिटी से पूछ लूँ। तो इसीलिए यहाँ पे बोला है कि फ्यूचर में एक्शन लेने से पहले ही जो है वो अथॉरिटी से कॉन्सिक्वेंसेस के रिगार्डिंग रिटर्न ओपिनियन मांग लेता है। तो अब एज पर सेक्शन हम बात करेंगे, the following person can make application in quadru, quadruplicate, Quadruplicate to the revenue authorities for advance ruling in the prescribed form along with fees of ten thousand rupees और prescribed fees which is higher. तो अब हम बात करेंगे कि जो है फॉलोइंग पर्सन, ऐसे कौन से पर्सन हैं जो एप्लीकेशन दे सकते हैं रिगार्डिंग advance ruling के लिए रिवेन्यू अथॉरिटीज़ को, और साथ में उनको एप्लीकेशन के साथ दस हज़ार रुपये की फ़ीस भी पे करनी पड़ती है। और मतलब जो भी ज़्यादा प्रिस्क्राइब्ड फ़ीस होएगी, जो भी ज़्यादा होएगी उन दोनों में से वो फ़ीस वो है पे करनी पड़ेगी। तो पहला पर्सन है नॉन रेजिडेंट। एक नॉन रेजिडेंट पर्सन जो है वो अप्लाई एप्लीकेशन दे सकता है, एक रिटर्न ओपिनियन मांग सकता है advance ruling, ठीक है, से मतलब रूलिंग अथॉरिटी से जो है रिटर्न ओपिनियन मांग सकता है। उसके बाद a resident indulging in any transaction, कोई रेजिडेंट है इंडिया का ही और वो you know एक ट्रांजैक्शन में वो कंफ्यूज्ड है और with a non resident, non resident के साथ उसकी कोई ट्रांजैक्शन है, उसके रिगार्डिंग जो है वो टैक्स लाइबिलिटी की डिटर्मिनेशन में जो है उसको कंफ्यूजन हो रही है, like question of fact, question of law, इस केस में जो है वो एप्लीकेशन दे सकता है रिवेन्यू अथॉरिटी को। उसके बाद अगर कोई रेजिडेंट इंडल्जिंग है कोई ऐसी ट्रांजैक्शन में जो कि सौ करोड़ या सौ करोड़ से ज़्यादा की है, डिटर्मिनेशन ऑफ टैक्स लाइबिलिटी में उसको कोई कंफ्यूजन है, तो वो रिवेन्यू अथॉरिटी से जो है रिटर्न में ओपिनियन मांग सकता है, यानी कि advance ruling अप्लाई कर सकता है वो। उसके बाद अ रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट वाइल डिसाइडिंग, अगर कोई रेजिडेंट हो भले ही या फिर कोई नॉन रेजिडेंट हो, तो अगर वो डिसाइड नहीं कर पा रहा कि whether an arrangement propose to be undertaken is an impermissible avoidance arrangement and may be subject to the general anti avoidance rules और नॉट। तो यहाँ पे बोला गया है कि कोई रेजिडेंट हो या फिर कोई नॉन रेजिडेंट हो, वाइल डिसाइडिंग, जब वो डिसाइड कर रहा है कि कोई जो वो अरेंजमेंट प्रपोज करेगा, यानी कि जो भी वो ट्रांजैक्शन के लिए अप्लाई करेगा, क्या वो im to be undertaken is an impermissible permissible, क्या वो इम्पर इम्परमिशिबल तो नहीं है, और क्या वो जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल्स के अकॉर्डिंग है या नहीं है, तो वो भी अप्लाई कर सकता है। Fifth point, a notified public sector company भी अप्लाई कर सकती है, रिटर्न ओपिनियन मांग सकती है। उसके बाद कोई एप्लीकेंट है जो कि सेक्शन 28 ई सबसेक्शन सी के अंतर्गत डिफाइन है, कस्टम एक्ट से रिलेटेड है अगर कोई एप्लीकेंट, या फिर कोई सेंट्रल एक्साइज एक्ट से रिलेटेड है कोई एप्लीकेंट, तो वो भी जो है अप्लाई कर सकते हैं रिवेन्यू अथॉरिटी को advance ruling के लिए।
तो अब अथॉरिटी की बात करेंगे जो advance ruling देती है। तो ये जो अथॉरिटी होती है ऑब्वियसली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही कॉन्स्टिट्यूटेड होगी और shall be deemed to be a civil court under code of criminal procedure 1973। तो और वो जो है सिविल कोर्ट के अकॉर्डिंग जो है होनी चाहिए वो अथॉरिटी। और इन एडिशन अगर हम बात करें तो the powers given under this authority, जो भी पावर्स इसमें दी जाती हैं एक्ट के according, it shall have the following powers of the civil court. अब पावर्स कौन कौन सी दी जाती हैं अथॉरिटी को, वो हम स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे हमें गिवन है, सबसे पहले क्या पावर होती है कि एग्जामिन करना the persons and oath on oath. तो यहाँ पे बोला गया है कि अथॉरिटी जो है can call upon the person, मतलब पर्सन जिसने भी अप्लाई किया है उसको कॉल कर सकती है और जो भी उसने पूछा है या जो भी उसने रिटर्न जिस चीज़ ओपिनियन जिस चीज़ का मांगा है एग्जामिन कर सकती है ताकि वो सेटिस्फाई हो उसकी ऑथेंसिटी पर कि हाँ भाई जो भी इसने इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है वो सही तो है ना। तो इस चीज़ को एग्जामिन करने की उनको पावर होती है, किसको, अथॉरिटी को, रिवेन्यू अथॉरिटी को। दूसरा एनफोर्सिंग अटेंडेंस। एनफोर्सिंग अटेंडेंस का क्या मतलब है कि authority has the power, authority के पास ये पावर होती है कि वो किसी भी पर्सन को सम्मन कर सकती है, यानी कि बुला सकती है प्रोसीडिंग्स के लिए, और before it would be obligatory for the person so summoned to be presented before the authority, और उस पर्सन को अथॉरिटी के सामने अटेंड होना ही पड़ता है, ये पावर होती है। दूसरा, तीसरी पावर होएगी इशूइंग कमीशन। तो authority just like civil court की तरह ही अथॉरिटी जो है वो कमीशंस भी इशू कर सकती हैं advance ruling से रिलेटेड। उसके बाद production of books and other documents की बात करें तो अथॉरिटी के पास ये पावर होती है कि वो डॉक्यूमेंट्स मंगा सकती है कॉल करने, कॉल करके, किस लिए, इंस्पेक्शन करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए वो जो है बुक्स जो भी डॉक्यूमेंट है असेसी के वो भी मंगा सकती है। तो अब ये जो अथॉरिटी होती है वो shall be located in Delhi, Delhi में लोकेटेड होती है, and also at all other places which central government may prescribe, और जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्लेसेस प्रिस्क्राइब्ड होंगे वहाँ पे जो है ये अथॉरिटी लोकेटेड हो सकती है। अब हम बात करेंगे इसके प्रोसीजर की कि advance ruling का अगर आप कोई you know क्या प्रोसीजर रहेगा, मतलब पहले आप क्या करोगे फिर क्या करोगे। तो नंबर वन, पहला प्रोसीजर स्टेप वन है कि एप्लीकेशन आप भेजोगे प्रिंसिपल कमिश्नर को, यानी कि आप एक टैक्स पेयर हो तो आप सबसे पहले एप्लीकेशन ही तो भेजोगे ना। तो upon receiving an application from any commissioner of the above applicant The authority will forward a copy to principal commissioner. तो जब अथॉरिटी को आपकी एप्लीकेशन मिल जाएगी तो अथॉरिटी क्या करेगी, प्रिंसिपल कमिश्नर को आपकी एप्लीकेशन की कॉपी फॉरवर्ड करेगी। Will request and will request for such necessary document, और फिर जो है आपसे नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स भी जो है एप्लीकेशन के साथ मांगे जाएँगे और वो आपको वापस भी कर दिए जाएँगे एस ऐप, यानी कि as soon as possible return भी हो जाएँगे। अब ये तो था पहला स्टेप जिसमें एप्लीकेशन भेजी जाती है प्रिंसिपल कमिश्नर को। दूसरा स्टेप आता है कि एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन ऑफ एप्लीकेशन, कि भाई आपकी एप्लीकेशन तो आपने भेज दी, अब वो एक्सेप्ट होएगी या वो रिजेक्ट होएगी। इसके बारे में क्या बोला गया है कि after considering the above records, जब आपकी एप्लीकेशन और आपके रिकॉर्ड्स मंगा लिए गए हैं तो आपकी अथॉरिटी जो है एप्लीकेशन को एक्सेप्ट भी कर सकती है और रिजेक्ट भी कर सकती है। तो refusal to such application can be made only after giving a reasonable opportunity of being heard. तो जब एक एप्लीकेशन का रिफ्यूज़ल यानी कि मना, रिजेक्ट कर दी जाती है तो वो तभी हो सकती है जब आप एक रीज़नेबल अपॉर्चुनिटी जो हो, you know एक रीज़नेबल रीज़न होना चाहिए उस चीज़ का, तो रीज़न रीज़न दिया जाना चाहिए एप्लीकेंट को कि हाँ भाई आपकी जो ये एप्लीकेशन है ये इस वजह से हमने रिजेक्ट करी है। Let's talk about the step three. तो स्टेप थ्री किस बारे में है? Order of rejection. Order of rejection, अब मान लो रिफ्यूज़ हो गई आपकी एप्लीकेशन, तो अब रिजेक्शन का ऑर्डर दिया जाएगा। अथॉरिटी अगर रिफ्यूज़ करती है एप्लीकेशन को तो इसका भी ऑर्डर पास किया जाएगा और एप्लीकेशन को रद्द कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद चौथा स्टेप होता है ऑर्डर की कॉपी। तो कॉपी जो भी होती है ऑर्डर की वो पास की जाती है अथॉरिटी के द्वारा और वो प्रिंसिपल कमिश्नर को भी भेजी जाती है और एप्लीकेंट को भी भेजी जाती है ऑर्डर की कॉपी। पांचवा स्टेप होता है advance ruling का, यानी कि अगर आपकी एप्लीकेशन अलाउ हो गई है और authority shall pronounce its advance ruling within six month, मतलब अगर आपकी एप्लीकेशन रिसीव कर ली, एक्सेप्ट कर ली अथॉरिटी ने, तो आपको आपकी जो advance ruling है वो कितने टाइम में मिलेगी? छः महीनों में देगी अथॉरिटी। मतलब जो भी आपने रिटर्न ओपिनियन मांगा है ना वो आपको छः महीनों के अंदर अंदर मिल जाएगा जब आपने एप्लीकेशन जमा कराई थी। और उसकी जो कॉपीज़ हैं वो भी प्रिंसिपल कमिश्नर को भी भेजी जाएगी और एप्लीकेंट को भी भेजी जाएगी। तो ये था advance ruling का प्रोसीजर और वो एप्लीकेंट जो एप्लीकेशन भेज सकते हैं। ठीक है, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.